हेलो दोस्तों, मेरा नाम चंद्रशेखर है और मैं आपका स्वागत करता हूं YouTube channel top class maths में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। उससे पहले आपके लिए छोटा सा काम है कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ जो कि आपकी स्क्रीन पर आपको ऐसे दिखाई देता है। देखिए पहला क्वेश्चन, पहला प्रश्न क्या कहता है? कहता है यदि किसी वस्तु का बिक्री मूल्य उस पर प्रदान की गई छूट के तीन गुने के बराबर है। कहने का मतलब वस्तु का बिक्री मूल्य उस पर दी गई छूट के तीन गुने के बराबर है। चलिए ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है। फिर कहता है यदि छूट का प्रतिशत, कहता है छूट का प्रतिशत लाभ के प्रतिशत के बराबर है, ये भी कहता है। तो बताइए छूट और क्रय मूल्य का क्या अनुपात होगा? तो पूछा गया है छूट और क्रय मूल्य का क्या अनुपात होगा, ये आंसर आपको फाइंड आउट करना है। कैसे करना है आ जाइए मेरे साथ। देखिए अगर मैं इस क्वेश्चन का जिक्र करूं, इस क्वेश्चन का अगर मैं जिक्र करूं तो यहाँ पर देखिए विक्रय मूल्य और छूट दी गई है। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अंकित मूल्य कैसे बनेगा। तो आप मुझसे कहेंगे कि अंकित मूल्य अगर निकालना है आपको, अगर अंकित मूल्य निकालना है तो विक्रय मूल्य में छूट जोड़ देंगे, अंकित मूल्य आ जाएगा चार यूनिट। कहने का मतलब यह है अंकित मूल्य पर जब एक यूनिट की छूट दी जाती है तभी तो बेचा जाता है तीन यूनिट में, कंफर्म, क्योंकि विक्रय मूल्य हमेशा आता कैसे है, जब अंकित मूल्य पर छूट दी जाती है, डिस्काउंट दिया जाता है, बट्टा दिया जाता है, तब आता है विक्रय मूल्य। चलिए अब यहाँ पर एक कंडीशन दी गई है, छूट प्रतिशत लाभ प्रतिशत के बराबर है। अब आपको पता होना चाहिए छूट किस पे दी जाती है। आपने मुझसे कहा छूट दी जाती है अंकित मूल्य पर, तो छूट दी जाती है अंकित मूल्य पर, क्लियर। आप मुझे बताइए छूट दी गई है अंकित मूल्य पर, छूट है कितनी? आपने कहा छूट एक यूनिट है, किस पर? अंकित मूल्य पर। अंकित मूल्य कितना है? चार यूनिट। मुझे एक बात बताइए, जो छूट का अंकित मूल्य से अनुपात होगा वही किसका होगा? आपको पता है लाभ प्रतिशत बराबर है, तो लाभ बराबर क्या होता है? लाभ प्रतिशत किस पे निकलता है? तो आपने कहा लाभ निकलता है नीचे क्रय मूल्य और ऊपर लाभ। आप मुझे बताइए ये दोनों आपस में क्या है? बराबर। यानी कि अगर छूट बट्टे अंकित मूल्य का जो अनुपात है वही लाभ बट्टे क्रय मूल्य का होगा, क्योंकि ये आपस में बराबर है। आप इधर प्रतिशत लगा दीजिए, इधर प्रतिशत लगा दीजिए, वो तो बराबर है आपस में। इसका मतलब इसका अनुपात एक बट्टे चार है तो इनका अनुपात भी एक बट्टे चार होगा। अगर एक बट्टे चार होगा तो मुझे एक बताइए, आपने सामान खरीदा चार यूनिट में, लाभ प्राप्त करा एक यूनिट का, कितने बेची गई होगी? आपने मुझसे कहा पाँच यूनिट में बेची गई होगी। मुझे एक बात बताइए, यहाँ विक्रय मूल्य वस्तु तो एक है, यहाँ विक्रय मूल्य पाँच यूनिट है और यहाँ विक्रय मूल्य तीन यूनिट है, ये तो गड़बड़ है, समान कर लें। तो यहाँ कितने का गुणा? तीन का, और यहाँ कितने का गुणा? पाँच का। तो पाँच इसमें किया है, इसके सभी साथियों को देना पड़ेगा। तीन का गुणा इसमें किया है, इसके सभी साथी को देना पड़ेगा। इससे ये सेटिस्फाइड हो गया, और अगर सेटिस्फाइड हो गया है तो पूछा है छूट और क्रय मूल्य का अनुपात। तो मुझे एक बात बता दीजिए, मुझे एक बात बता दीजिए, छूट कितनी है? आपने मुझसे कहा छूट है हमारी, देखिए पाँच यूनिट, और क्रय मूल्य कितना है? आपने कहा बारह यूनिट, और यही इस क्वेश्चन का आंसर है पाँच अनुपात बारह। और ये जो क्वेश्चन आया है बहुत प्यारा क्वेश्चन है, और ये जो क्वेश्चन आया है ये आया है दो फरवरी 2021 NTPC सीबीटी 1 में। आ गया होगा समझ में। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड करते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या कहना चाहता है देख लेते हैं। <clears throat> तो क्वेश्चन नंबर सेकंड, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड आपसे क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड कहता है, वन सेकंड, <clears throat> बहुत प्यारा क्वेश्चन है सेकंड, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, टाइम एंड वर्क का है। कहता क्या है सुन लीजिए। ये भी कब आया हुआ है? ये भी दो फरवरी का सेट से आया हुआ है। चलिए, एबीसी एक कार्यक्रम क्रमशः छत्तीस, चौवन और बहत्तर दिनों में पूरा कर सकते हैं, यानी कि ए कर सकता है छत्तीस दिन में, बी कर सकता है चौवन दिन में और सी कर सकता है बहत्तर दिन में। क्लियर? इनका लेना है आपको एलसीएम। अगर एलसीएम लेने में आपको प्रॉब्लम होती है तो मैं आपको सिखाता हूँ short trick. Short trick कैसे? सभी में कॉमन क्या आ रहा है? आपने कहा अठारह, अठारह से कटेगा दो बार, अठारह से कटेगा तीन बार, अठारह से कटेगा चार बार। आप छत्तीस, चौवन, बहत्तर का एलसीएम लेना नहीं जानते, क्या आप दो तीन चार का एलसीएम लेना भी नहीं जानते? आप जानते हो दो तीन चार का एलसीएम कितना होता है? आपने मुझसे कहा बारह यूनिट। मुझे एक बात बताइए, दो के पहाड़े में बारह कितने बार आता है? आपने कहा छः बार। तीन के पहाड़े में बारह कितने बार आता है? आपने मुझसे कहा चार बार। चार के पहाड़े में बारह कितने बार आता है? आपने मुझसे कहा तीन बार। मुझे एक बात बताइए, ये समय है, ये वर्क डन है, ये क्षमताएं आ गई, ये दक्षताएं आ गई, ये आ गई दक्षताएं, यानी कि ए की दक्षता छः यूनिट, बी की दक्षता चार यूनिट और सी की दक्षता तीन यूनिट। कंफर्म। अब सुनिए, जो आप कॉमन लेते हैं ना, दक्षता निकालने के बाद उसका गुणा कर दीजिए।
क्लियर, जिससे कि आपका काम आ जाएगा 216 यूनिट। कितना? 216 यूनिट। अब होता क्या है, उन्होंने एक साथ कार्य करना शुरू किया है, लेकिन ए ने कार्य पूरा होने के 8 दिन पहले कार्य छोड़ दिया है। किसने छोड़ा है? ए ने कार्य छोड़ा है 8 दिन पहले। तो ए से बोलना भाई अब तू अंत से नहीं जाएगा, तुझे कार्य करना ही पड़ेगा ज़बरदस्ती। यानी कि अगर कोई अंत से जाता है उससे कहते हैं भाई अब तुझे हम नहीं जाने देंगे, तुझे कार्य करना पड़ेगा। यानी कि ए को 8 दिन कार्य करना पड़ेगा, छः अट्ठे अड़तालीस, और ये कार्य एक्स्ट्रा होगा। एक्स्ट्रा यानी कि अंत से होता है तो कार्य को जोड़ते हैं। क्लियर। ऐसे ही बी ने कार्य पूरा होने से 12 दिन पहले जाने को कहा, तो बी से कहेंगे भाई तुझे भी नहीं जाने देंगे, तो बारह चौक अड़तालीस उसका भी एक्स्ट्रा काम कर लेंगे। यानी कि ए को भी नहीं जाने देंगे, बी को भी नहीं जाने देंगे, जबकि सी तो गया ही नहीं है। अब सुनिए अच्छे से, सी ने कुल कितने दिन कार्य किया? इस कार्य में कोई भी नहीं गया है, कोई भी नहीं गया है। पूछा है सी ने कितने दिन काम किया, तो मुझे बताइए काम कितना हो गया टोटल। यहाँ से अड़तालीस अड़तालीस छियानवे अलग, क्लियर, जो अतिरिक्त करवा लिया है, क्लियर। 216 पहले का काम, फाइनली काम कितना हो गया, छः छः बारह की दो, हासिल बची एक, नौ और एक दस और एक ग्यारह की एक, हासिल बची एक, ये हो जाएगा 312। और 312 किन लोगों ने किया है? तीनों लोगों ने। क्लियर, कोई गया नहीं है इस कंडीशन में, छः चार तीन तेरह से। फाइनली भाग लगा दीजिए, आंसर कितना आ जाएगा? आंसर यही आ रहा है क्या, या पॉइंट में आ रहा है, बट्टे में आ रहा है? देख लेते हैं एक बार, एक बार देख लेते हैं, एक बार देख लेते हैं, काट देते हैं। तेरह दूनी छब्बीस बचेगा पाँच, तेरह चौक बावन, यानी कि चौबीस दिन तक सभी लगे रहे, सभी लगे रहे। सी तो गया ही नहीं है, तो सी का ही पूछा गया है, सी का आंसर आएगा चौबीस दिन। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड करते हैं। थर्ड आपसे कहता क्या है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, तो यहाँ पर आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी मिलेगी। ये नहीं है मेरा उद्देश्य कि आपको सिर्फ मैं क्वेश्चन कराऊं, मुझे आपको अच्छी तरीके से समझाना है। मेरा उद्देश्य ये रह, नहीं रहने वाला कि सिर्फ मैं क्वेश्चन कराऊं। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपसे क्या कहता है देख लेते हैं, और ये भी आपका दो फरवरी को आया हुआ है। कहता क्या है, किसी राशि के बत्तीस प्रतिशत, किसी राशि के बत्तीस प्रतिशत के चालीस प्रतिशत के चालीस प्रतिशत के साठ प्रतिशत के साठ प्रतिशत के का का मतलब होता है गुणा, जो मैंने लगा दिया है, उसका मान 432 के बराबर है, बराबर है 432 के। तो निकालना है वह राशि क्या है, कैसे करना है देख लेते हैं। कैलकुलेशन ही कैलकुलेशन करनी है और कुछ भी नहीं करना। बत्तीस प्रतिशत को आप बत्तीस प्रतिशत ही रखे रहने दीजिए, चालीस होता है दो बट्टे पाँच, चालीस बट्टे सौ, साठ होता है साठ बट्टे सौ यानी कि तीन बट्टे पाँच, बराबर कितना आ जाएगा, चार सौ बत्तीस आ जाएगा। क्लियर? कैलकुलेशन कर लेते हैं। मुझे एक बात बताइए, दो तिया छः, छः से काटते हैं, छः सत्ते बयालीस और छः दूनी बारह, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए आठ से काटूँ मैं, आठ चौक बत्तीस और आठ नाम बहत्तर, कोई दिक्कत नहीं। ये चार प्रतिशत आ गया, चार प्रतिशत होता है एक बट्टे पच्चीस और यहाँ एक बट्टे पच्चीस पहले से मौजूद है, बराबर नौ। एक का मान निकाल लेंगे, एक का मान ही होता है हमारा वह राशि। फाइनली पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस का गुणा कर लेंगे नौ से और यही अभीष्ट आंसर होगा। नौ पंजे पैंतालीस की पाँच कैरी चार, नौ दूनी अठारह, चार बाईस की दो कैरी दो, नौ छः चौवन नौ दो छप्पन। यही करेक्ट आंसर है जो कि ऑप्शन नंबर आपको दिखाई देता है फर्स्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ करते हैं। और फोर्थ क्या कहता है, सिर्फ आपको ये काम करना है कि इस चैनल को शेयर कर देना है, फैला दीजिए, जिससे मैं आपकी प्रैक्टिस दमदार करा सकूं। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, तो क्वेश्चन नंबर चार आपसे क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चार आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। चौथा प्रश्न आपसे क्या कहता है हम इसको देख लेते हैं। कहता है अंडर रूट में दस प्लस अंडर रूट में दो सौ इक्कीस प्लस अंडर रूट में बारह प्लस अंडर रूट में सोलह। करते कैसे मैं आपको बता दूं, आप पीछे से करना स्टार्ट करते हैं। कैसे? अंडर रूट सोलह का मान कितना होता है, आपने मुझसे कहा चार, ओके। फिर बारह और चार कितना हो जाएगा, आपने कहा सोलह, कितना हो जाएगा सोलह। फिर अंडर रूट में सोलह आ जाएगा, अंडर रूट सोलह का मान कितना होता है, आपने मुझसे कहा चार, रफ कर दीजिए। दो सौ इक्कीस में चार जोड़ेंगे, आप मुझसे कहेंगे दो सौ पच्चीस होता है, दो सौ पच्चीस। और अंडर रूट में दो सौ पच्चीस क्या होता है, आप मुझसे कहेंगे पंद्रह का वर्ग होता है। इसको हटाओ और पंद्रह को लगाओ, और पंद्रह और दस कितना होता है, आप मुझसे कहेंगे पच्चीस होता है, तो अंडर रूट में पच्चीस का मान होगा पाँच, और यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर करते हैं फिफ्थ। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपसे क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपके समक्ष आता हुआ प्रतीत होता है आपको स्क्रीन पर, और कुछ ऐसे आपको दिखाई देता है। देखिए x plus y plus z बराबर ज़ीरो है, तो आपको फाइंड आउट करना है x square upon y z, y square upon z x, z square upon क्या z x z, y z z x और एक्स वाई। कंफर्म? ओके। अब मुझे एक बात बताइए, ये क्वेश्चन निकालना है, या तो आप फॉर्मूले से कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूं। जब x plus y plus z का मान जीरो के बराबर होता है तब एक्स पर घात तीन प्लस वाई पर घात तीन प्लस जेड पर घात तीन बराबर होता है तीन गुणा एक्स वाई जेड। ये ध्यान रखना, ये कब कंडीशन है, जब x plus y plus z बराबर जीरो होता है। आप हिट एंड ट्रायल से भी कर सकते हैं, पर नहीं बता रहा मैं, आप पुट कर लेना। अब देखिए यहाँ पर एलसीएम आ गया, इसको हल करते हैं। यहाँ एलसीएम आ गया x y z, y z से वाई जेड कट जाएगा, बचेगा एक्स, एक्स का गुणा हो जाएगा ऊपर, एक्स घात तीन आ जाएगा। जेड एक्स से जेड एक्स कट जाएगा, जेड एक्स कट जाएगा, वाई बचेगा, वाई का गुणा होगा ऊपर इसमें वाई पे घात तीन। एक्स वाई से एक्स वाई कट जाएगा और बचेगा जेड का गुणा होगा जेड स्क्वायर में जेड के घात तीन। फाइनली इसका मान मैंने बता दिया, इसका मान होता है three x y z, three x y z और नीचे x y z, x y z से एक्स वाई जेड कट जाएगा, आंसर आएगा थ्री और यही इस क्वेश्चन का बेस्ट आंसर है। करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स और क्या कहने की कोशिश करता है क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। तो question number six, question number six देखने की कोशिश करते हैं क्या कहता है। देखिए बहुत प्यारा क्वेश्चन है, कहता है one plus tan A, one plus tan A अगले ब्रैकेट में वन प्लस टेन बी बराबर दिया है दो, तो आपको फाइंड आउट करना है टेन ए प्लस बी का मान। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, सिर्फ थ्योरम पर आधारित है। क्या है थ्योरम देखिए, कभी भी वन प्लस टेन ए और अगले ब्रैकेट में वन प्लस टेन बी का मान दो के बराबर हो तो इस कंडीशन में, इस कंडीशन में ए और बी का मान कह सकते हैं एंगल ए और एंगल बी, अगर एंगल ए और एंगल बी का जोड़ अगर 45 डिग्री है, एंगल ए और एंगल बी का जोड़ अगर 45 डिग्री है तो वन प्लस टेन ए और ब्रैकेट क्लोज कीजिए, अगले ब्रैकेट में वन प्लस टेन बी का मान दो के बराबर होता है। यानी कि दो के बराबर कब होता है, जब ए प्लस बी का मान 45 डिग्री के बराबर होता है। कंफर्म। तो मैं ये कह सकता हूँ टेन ए प्लस बी का मान कितना है यहाँ 45 डिग्री। क्यों है भाई, दो तभी आया होगा जब टेन ए और टेन बी यानी कि यहाँ ए और बी का मान 45 डिग्री हो। कंफर्म। तो ए बी का मान कितना होगा 45 डिग्री के बराबर जब दो आता है तो 45 रखती है और टेन पैंतालीस का मान एक होता है। आगे आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। और सेवन आपसे क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन ये भी प्यारा क्वेश्चन है कैलकुलेशन का। अंडूर में 225 बट्टे में 14 है गुणा अंडूर में एक सौ छियानवे बट्टे में बाईस है गुणा चार सौ चौरासी और बट्टे में कितना है पंद्रह। देखिए अच्छे से, अंडररूट दो सौ पच्चीस का कितना होता है, आपने मुझसे कहा पंद्रह बट्टे चौदह गुणा एक सौ छियानवे अंडररूट किसका होता है, आपने कहा चौदह का बट्टे बाईस। चार सौ चौरासी किसका होता है अंडररूट, आपने कहा बाईस का बट्टे पंद्रह। पंद्रह से पंद्रह कट गया, चौदह से चौदह, बाईस से बाईस, आंसर आ गया एक। क्लियर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करते हैं, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपसे क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। Eight, question number eight, question number eight आपकी स्क्रीन पर आता हुआ आपको फील कराता है एक अच्छा अनुभव। क्या है, कैलकुलेशन का सवाल है। एक सौ तीन माइनस एक सौ चौवालीस भाग बारह गुणा बारह प्लस पाँच प्लस बारह भाग छः माइनस दो प्लस दस। अब ये कैलकुलेशन का सवाल है, कैसे करना है देख लेते हैं। वैसे तो हम ऊपर ही ऊपर उड़ा देंगे। आप मुझे एक बार बताइए, यहाँ सबसे पहले आप भाग देखिए, भाग को आप गुणा में चेंज कर लीजिए। जैसे ही आप यहाँ गुणा लगाएंगे, जैसे ही आप यहाँ गुणा लगाएंगे, भाग वाला उलट जाता है, यानी कि जिसके सामने भाग होता है वह उलट जाता है। उलटने के बाद ये बारह गुणा बारह नीचे आ जाएगा और इससे कट जाएगा ये कितने बार, एक बार, काम खत्म, एक आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे एक बात बताइए, ऐसे ही छः में से दो गए, आपने कहा चार, और बारह में चार का भाग लगाएंगे तो आएगा यहाँ से तीन, ये खत्म। एक और पाँच छः, छः और तीन नौ, नौ और दस उन्नीस, ये खत्म। एक सौ तीन में से उन्नीस जाएगा, आंसर आएगा चौरासी, करेक्ट आंसर है। चलिए आगे करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। और क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे क्या कहने की कोशिश करता है हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। देखिए पहले तो आपकी स्क्रीन पर लगाते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, ये भी कैलकुलेशन का है। Under x upon one minus x plus under one minus x upon x बराबर पच्चीस बट्टे बारह। ये ऐसे सॉल्व नहीं होगा, डिफिकल्ट पड़ेगा, आपको ऑप्शन से उठाना पड़ेगा। कैसे? पहला ऑप्शन क्या है, बारह बट्टे पच्चीस या तेरह बट्टे पच्चीस। दूसरा ऑप्शन क्या है, आठ बट्टे पच्चीस या सत्रह बट्टे पच्चीस। तीसरा ऑप्शन क्या है, उन्नीस बट्टे पच्चीस या छः बट्टे पच्चीस। चौथा ऑप्शन क्या है, नौ बट्टे पच्चीस या सोलह बट्टे पच्चीस। अब आपको ऐसा ऑप्शन इसमें रखना है, गौर से देखना, अब आपको ऐसा ऑप्शन इसमें रखना है जो अंडरूट से बाहर निकल जाए। मैंने कहा अगर मैं बारह रखूंगा अंडरूट में बारह फंस जाएगा, निकलेगा ही नहीं। अगर मैं रखूंगा यहाँ पर उन्नीस, ये फंस जाएगा। मैं रखूंगा नौ, नौ भी अंडरूट से निकल जाता है, सोलह भी निकल जाता है, तो ये रख के देख लेंगे। क्लियर, पहचान आ गया, सेटिस्फाइड कर जाए, हो गया आंसर। तो पहले रखते हैं हम नौ बट्टे पच्चीस, तो मैंने रखा एक्स यहाँ पे नौ बट्टे पच्चीस।
एक्स यहाँ पे नौ बट्टे पच्चीस। कैलकुलेशन करूंगा यहाँ पर देखिए अच्छे से, पच्चीस एक कम पच्चीस, पच्चीस में से नौ जाएगा तो आएगा सोलह बटे पच्चीस। कितना आएगा? सोलह बटे पच्चीस। पच्चीस से पच्चीस कट जाएगा, अंडरूट में बचेगा नौ बट्टे सोलह। नौ बट्टे सोलह का मतलब ये है अंडरूट नौ होता है तीन और सोलह का होता है चार, यहाँ तीन बट्टे चार बचेगा। कंफर्म। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी रखेंगे आप नौ बट्टे पच्चीस और यहाँ पे भी रखेंगे आप नौ बट्टे पच्चीस। इसका उल्टा ही तो है, अरे इसका उल्टा ही तो है, तो उल्टा बचेगा चार बट्टे तीन। फाइनली कैलकुलेशन करेंगे, तीन तिरका नौ, चार चौक सोलह, बट्टे में चार तिया बारह, आ रहा है पच्चीस बट्टे बारह। लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड प्रूफ हो चुका है, इसलिए ऑप्शन मेरा फोर्थ करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस करते हैं और दस हमसे कहने की क्या कोशिश करता है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस हमसे क्या कहने की कोशिश करता है देख लेते हैं। दस, चलिए लास्ट क्वेश्चन है आज का, क्वेश्चन नंबर दस, और हमसे क्या कहता है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। One plus one upon x, अगले ब्रैकेट में one plus one upon x plus one, one plus one upon x plus two, one plus one upon x plus three, और आगे भी हो सकता है। ये तो छोटा सवाल है। मैंने कहा कभी भी आपको ऐसा क्वेश्चन मिल जाए one plus one upon x, one plus one upon x plus one, one plus one upon x plus two, one plus one upon x plus three, one plus one upon x plus four, आगे भी तो करना कैसे देखना अच्छे से। पहला ब्रैकेट सॉल्व करना आप लोग, पहला ब्रैकेट सॉल्व करना, एक्स वन जा x plus one, x plus one upon x, हो गया सॉल्व। लास्ट का सॉल्व करना, x plus four, x plus तीन का गुणा एक से करेंगे एक्स प्लस तीन और एक जोड़ेंगे एक्स प्लस चार अपॉन एक्स प्लस तीन। करना कैसे है, प्लस का मतलब ये होता है आपको हवाई जहाज उड़ाना है, हवाई जहाज को आपको क्या करना है, उड़ाना है। क्लियर, कोई दिक्कत तो नहीं। हवाई जहाज आपको उड़ाना है, करना क्या, हवाई जहाज को उड़ाना है। उड़ाते कैसे, जमीन से आसमान तक, तो यही आपका आंसर होगा। जमीन क्या है एक्स और आसमान क्या है एक्स प्लस फोर, और यहीं पर आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है देख लेते हैं। ये लास्ट नहीं है आपका, लास्ट तो होगा आपका आगे, देख लेंगे कब लास्ट होगा, हम तो चलते जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या कहता है, कहता है इनको जोड़ लीजिए, zero point zero four plus one point four four plus one point six nine प्लस अंडर में zero point zero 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 nine. आप देखना, अच्छे से देखना आप लोग। मुझे एक बात बताइए, यहाँ पॉइंट कितने के बाद है? आपने मुझसे कहा दो के बाद है। करनी कहती है कि पॉइंट आधे हो जाते हैं, ये करनी दो वाली होती है, ये दो के बाद पॉइंट को आधा कर देती है। कंफर्म, यानी कि अगर दो के बाद है तो अब एक के बाद हो जाएगा। तो यहाँ पॉइंट लगाना है एक के बाद, एक के बाद। यहाँ पॉइंट कितने के बाद है? आपने मुझसे कहा दो के बाद, एक के बाद लगा देंगे बाद में। यहाँ पॉइंट कितने के बाद है? दो के बाद, आप एक के बाद लगा देना बाद में। यहाँ कितने के बाद है? चार के बाद, चार का आधा दो के बाद लगा देना बाद में। चलिए ओके, अब बाद में लगा देंगे तो इस पॉइंट को हटा दीजिए। क्या बचा? अंडर चार, अंडर चार का मान क्या होता है? आपने कहा दो। चलो पॉइंट हटा दीजिए। अंडर में 144 किसका होता है? बारह का वर्ग, तो बारह आ जाएगा। पॉइंट हटा दीजिए, एक सौ उनहत्तर होता है तेरह का, पॉइंट हटा दीजिए, नौ का अंडर होता है तीन, कोई दिक्कत ही नहीं है आपको। अब जिसके जितने भी पॉइंट थे उधारी पर वो लगा दीजिए। ये एक के बाद है, लो भाई, ये एक के बाद है, लो भाई, ये एक के बाद है, लो भाई, ये दो के बाद है, लो भाई। अब इनको जोड़ना है, जोड़ते कैसे वही बताता हूँ। पॉइंट कितने के बाद है? दो के बाद, सबको दो के बाद बना लो। अब जोड़ लो, तीन जीरो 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 तीन ही आएगा, जीरो तीन तीन, तीन और दो पाँच, पाँच और दो सात, पॉइंट लगा दो। फाइनली कुछ बचा है, एक और एक दो बचा है। टू पॉइंट सेवन थ्री हमारा आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व करते हैं। ट्वेल्व हमसे क्या कहने की कोशिश करता है वो देख लेते हैं। Question number twelve, question number twelve क्या कहने की कोशिश करता है हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है, प्यारा सा क्वेश्चन है, फाइव पॉइंट फोर का whole cube minus zero point zero six four upon five point four का whole square plus two point one six plus point one six. क्या आपने एक फॉर्मूला पढ़ा है? कौन सा? A cube minus B cube का। आप कहेंगे हाँ। होता क्या है? आप मुझसे कहेंगे कि फॉर्मूला होता है ए माइनस बी और अगले ब्रैकेट में A square plus B square plus A B. मुझे एक बात बताइए, यहाँ पर प्लस प्लस आ रहा है, क्या ये यही इंडिकेट करता है? अगर यही इंडिकेट करता है तो कुछ संशोधन कर लेते हैं। क्या यहाँ ए का मान तो ये रहा 5.4, कोई दिक्कत नहीं, माइनस बी का मान ये बन सकता है, हाँ बन सकता है। इसको मैं ये लिख सकता हूँ पॉइंट जीरो जीरो चार पे घात तीन, देखो लौट के ही आ जाएगा, चार गुणा चार गुणा चार चौंसठ, और ये लौट के आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। क्या लिख सकता हूँ, सॉरी, पॉइंट चार पे घात तीन, क्योंकि पॉइंट खुलकर कितने के बाद हो जाएगा, तीन के बाद हो जाएगा, और चार पे घात तीन कितना होता है, चौंसठ। क्या मैं लिख सकता हूँ? आपने कहा हाँ जी बिल्कुल लिख सकते हैं। क्या मैं इसका फॉर्मूला खोल लूँ? यही खुलेगा, क्या खुलेगा, ए माइनस बी, पहले में तो घट जाएंगे, 5.4 में से 0.4 जाएगा तो 5 बचेगा केवल, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर, यानी कि इस पे घात दो, कोई दिक्कत नहीं। फिर क्या बचेगा, बी स्क्वायर, यानी कि सेकंड वाले पे घात दो, इस पे घात दो करेंगे, चार का स्क्वायर सोलह और पॉइंट दो के बाद लग जाएगा क्योंकि एक के बाद है, प्लस ए गुणा बी यानी कि इसका गुणा इससे हो जाएगा, तो चार चौक सोलह, फाइनली आ जाएगा टू पॉइंट वन सिक्स। मुझे एक बात बताइए, ये जो वैल्यू थी, ये जो वैल्यू थी इतनी की थी, इतनी की थी, और नीचे क्या रखा हुआ है 5.4 का square plus two point one six plus zero point one six, इससे ये कट गया, बचा क्या पाँच, और यही इस क्वेश्चन का अभीष्ट आंसर है। तो मुझे लगता है आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और फैला दीजिए इस वीडियो को, जिससे मैं ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आपके तक पहुंचा सकूं। Thank you.